आरेसेस यानी राश्ट्री स्वेम सेवक संग की अखिल भारती कारेकारी मंडल की बैठाक आज से शुरू हो गई है ये बैठाक प्यागराज के गोहनिया इलाके के जैपुरिया स्कूल में हो रही है ये बैठाक चार दिनों तक चलेगी और इस वक्त ये बैठाक शुरू हो बैठाक में पूरे देश के जो 45 प्रांच हैं संग के मद्देनजर उस 45 प्रांच के जो है 378 जो प्रतिनिदी हैं उन प्रतिनिदीयों को बुलाया गया है ये बैठाक 19 अक्टूबर को खत्म होगी और इस बैठाक में कई अहम मुद्दों पर चर्चा की जाएगी खासकर सं संग का सताबदी वर्ष शुरू होने वाला है और संग के सताबदी वर्ष पर किस तरीके के कारकरम आयुजित किये जाएं क्या रूप रेका होगी वो रूप रेका यहाँ पर तै किये जाएगी इसके साथ आपको बता दें कि संग प्रमुख मोहन भागवत ने विज्विया संतुलन और राष्ट्रवाद, शिक्छा, महिला सशक्तिकरण समेत तमाम उद्दों पर चर्चा होनी है लेकिन खास कर कहा यह जा रहा है कि दो हजार चौबिस का जो लोगसफ़ा चुनाओं है उस लोगसफ़ा चुनाओं के मद्दे नजर एक जमीन तयार करने की भी कोशिश की जाएगी इस बैठक के मद्दे नजर तो चार दिनों तक जो संग परिवार है वो यहाँ पर मन्थन कर रहा है, मन्थन करेगा और चार पूरा तय किया गया है, रूप रेखा तय की गई है, उसके बारे में जानकारी दी जाएगी, तो संग की बेहत हम बैठक शुरू हो गई है, कारिकारी मंडल की बैठक है, चार दिनों तक चलेगी संगम नगरी प्रयागराज में बैठक शुरू हो चुकी है, और चार दिनो कि मन्थन के बाद पता चलेगा कि आखिर संग ने क्या रणनीती तियार की है क्या कुछ फैसले लिए है कैमरा में रोहिश्टी वास्तों के साथ मुहम्मद मुहीन एबीपी गंगा प्रयागराई एबीपी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी के बाद में हुस पोघ्छ इन मुटता के तो हम आपकी जबाद़ करिए Thursday झाल झाल